आ जाओ भाई, हम नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट MCQ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो हैं वो डिस्कस करते हैं और इसमें क्वेश्चन नंबर वन लेते हैं और लिखा है इसमें आइसोटोप आर करेक्टराइज एज, कि आइसोटोप कैसे करेक्टराइज होंगे। तो देखो एक एग्जांपल आप माइंड में रखा करो। देखो कार्बन ट्वेल्व है, कार्बन थर्टीन है और कार्बन क्या है फोर्टीन, और सब के अंदर इनका जो एटॉमिक नंबर है सबका सिक्स है और एटॉमिक नंबर जो है ये प्रोटॉन को इंडिकेट करता है, जबकि ये जो मास नंबर है ये इनका क्या है डिफरेंट, और मास नंबर के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का क्या होता है टोटल होता है। तो जैसे इसमें सिक्स यदि प्रोटॉन है तो इसमें न्यूट्रॉन भी कितने होंगे सिक्स और फिर ट्वेल्व आएगा। इसमें प्रोटॉन यदि सिक्स हैं तो न्यूट्रॉन यहाँ सेवन जोड़ेंगे, सेवन ऐड करेंगे तो अब जाके ये टोटल थर्टीन होगा। और यहाँ सिक्स प्रोटॉन और न्यूट्रॉन यहाँ एट करेंगे तो एट और सिक्स मिला के क्या है फोर्टीन बनेगा। तो इसका मतलब ये सभी क्या हैं आपके कार्बन के आइसोटोप हैं। तो आइसोटोप में नंबर ऑफ प्रोटॉन तो सेम होंगे और न्यूट्रॉन क्या हैं डिफरेंट, जैसे इसमें सिक्स हैं, इसमें सेवन है, इसमें एट है। तो इसलिए इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है आइडेंटिकल एटॉमिक नंबर। देखो ये रहा आइडेंटिकल एंड डिफरेंट क्या है मास नंबर ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, तो इसका आंसर क्या है डी। कई बार दूसरे वर्ड में पूछें तो आइडेंटिकल प्रोटॉन और क्या है डिफरेंट न्यूट्रॉन, ऐसा ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर टू में आ जाइए। क्वेश्चन नंबर टू में है radioactive isotope decay by, कि रेडियो एक्टिव जो सब्सटेंस हैं ये रेडिएशन इमिट करते हैं, रिलीज करते हैं, और ये कौन से प्रोसेस से डिग्रेड होते हैं, डीके होते हैं। तो आपको याद रखना है फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक से ये डीके होते हैं। और हर इनकी जो टी हाफ होती है इनके अंदर इनकी जो रेडियो एक्टिविटी है वो क्या है पहले की वन बाई टू यानी फिफ्टी परसेंट रेडियो एक्टिविटी हर टी हाफ में इनकी क्या है आधी हो जाती है, फिफ्टी परसेंट कम हो जाती है। फिर इसके बाद आए क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर, तो आप देखेंगे कि which type of radiation having high penetration power. Penetration power जैसे मैं कहूँ ये एक दीवार है और कोई रेडिएशन इस दीवार के आर पार निकल गई, किसी लोहे की सीट है, स्टील की सीट है, इसके आर पार चली गई तो उसकी पेनिट्रेशन पावर क्या है ज़्यादा। और सबसे ज़्यादा पेनिट्रेशन पावर किसकी होती है, गामा रेडिएशन, जिनको कॉस्मिक रेज भी बोलते हैं, इनको ऐसे भी लिख सकते हैं। इस तरह का साइन जो है मैथमेटिक्स का, गामा रेडिएशन, इनकी पेनिट्रेशन पावर सबसे क्या होती है, ज़्यादा होती है।
इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर लीजिए, लिखा है decay rate constant of a radioactive substance is expressed as. तो मैंने अभी आपको बताया कि हमारे radioactive substance first order kinetics से डिग्रेड होते हैं, डीके होते हैं, तो उनका डीके रेट कांस्टेंट भी फर्स्ट ऑर्डर से ही शो करेंगे। और चाहे कोई भी ड्रग हो, चाहे कोई भी केमिकल हो, चाहे वो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस हो, उस वो यदि फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स से डीके होगा तो उसकी इक्वेशन कौन सी रहेगी, ये रहेगी। तो आंसर इसका क्या है, ए होगा। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फाइव, और क्वेश्चन नंबर फाइव में है a unit of radioactivity is. तो यूनिट ऑफ रेडियो एक्टिविटी क्या है, तो इसकी यूनिट क्या होती है, क्यूरी। अब क्यूरी के पहले मिली क्यूरी, माइक्रो क्यूरी कुछ भी दें। देखो यहाँ पोइस लिखा है, ये विस्कोसिटी की यूनिट होती है। ओम जो है ये रेजिस्टेंस की यूनिट होती है, ठीक है। तो इस तरह से इन चीज़ों को आपको याद करना है। ये डाइन पर सेंटीमीटर स्क्वायर ये फोर्स की यूनिट होती है। तो ये अलग-अलग यूनिट हैं, लेकिन आपका आंसर है that is unit of radioactivity curie, milli curie, micro curie, madam Curie. इस तरह से आपको याद रखना है। इसके बाद में आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन किया है कि which radioactive isotope is used for thyroid scan. कि थायराइड ग्लैंड की जो स्कैनिंग है, थायराइड ग्लैंड में कोई बीमारी है उसका डायग्नोसिस करना है, उसकी पिक्चर रिकॉर्ड करनी है, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे। तो देखो ये है आयोडीन 131, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको मैं सोडियम आयोडाइड और ऐसे ऊपर 131 ऐसे भी लिख सकता हूँ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए आपने ऐसे याद रख रखा है, और यदि ऐसे आ गया तो कई बार एग्जाम में आप पहचान नहीं पाते ये जो है ये क्या है, आयोडीन जो है 131 है। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन में, और क्वेश्चन नंबर सेवन में लिखा है radio pharmaceuticals are stored in. जो रेडियो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट हैं उनको कहाँ स्टोर करेंगे, क्योंकि कोई भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होता है वो सराउंडिंग इन्वायरमेंट में रेडिएशन को इमिट करता है, रिलीज करता है, और उससे रेडिएशन का हजार्ड हो सकता है। इसलिए जहाँ भी ये प्रोडक्ट स्टोर होंगे तो इनके चारों तरफ एक ऐसी दीवार होती है, और वो दीवार ईंट की नहीं, वो किसकी होती है, लेड शील्डिंग होती है, लेड की दीवार होती है। तो लेड शील्डिंग जो है इनसे रेडियो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट को कवर करके रखते हैं ताकि इनसे रिलीज होने वाली जो रेडिएशन है वो इन्वायरमेंट के अंदर नहीं जाए और इन्वायरमेंटल हजार्ड नहीं हो। तो इसका आंसर है ए।
इसके बाद में क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, क्वेश्चन नंबर एट में है कि barium meal is a common name of, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और कॉमन क्वेश्चन है, आते हुए गलत हो जाता है कि barium meal is a common name of, और ये बेरियम मील जो है इसको radio contrast media, radio opaque media भी बोलते हैं। और ये किसका कॉमन नेम है? ये बेरियम सल्फेट का कॉमन नेम है। और आपको इन एग्जाम्पल से कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए अच्छे से याद रखना, आंसर is D. फिर आइए क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर, और क्वेश्चन नंबर नाइन में देखो कॉलम वन कॉलम टू, ये इस तरह के क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं और ऐसे क्वेश्चन में आपका एक क्वेश्चन में चार क्वेश्चन होते हैं और कन्फ्यूजन भी निकलता है, इसलिए हम ऐसे क्वेश्चंस को बनाते हैं। इसमें देखो इधर एंटीडोट लिखा है, यानी ये आपके जो P Q R S antidote हैं और यूज्ड इन पॉइजनिंग, और ये एंटीडोट किन की पॉइजनिंग में काम में लेंगे ये इधर लिखा है। और देखो एन एसिटाइल सिस्टीन, ये पैरासीटामोल पॉइजनिंग के अंदर काम में आती है, और पैरासीटामोल जो है उसी का दूसरा नाम होता है एसिटाएमिनोफिन, ये पैरासीटामोल का ही नाम है, तो इसका आंसर है पी का थ्री। फिर डाइमर कैप्रोल, डाइमर कैप्रोल जो है इसको बोलते हैं ब्रिटिश एंटी लेविसाइट, क्योंकि लेविसाइट एक आर्सेनिक गैस है, उसके अगेंस्ट में ब्रिटिश आर्मी ने इसको यूज किया, तो इसका आंसर है ये क्यू का फोर। फिर इसके बाद में कैल्शियम ईडीटीए कहाँ लेंगे, लेड पॉइजनिंग के अंदर, और फिर नलेक्सोन ये कहाँ लेंगे, मॉर्फिन पॉइजनिंग में। एक चीज़ आपको याद रखनी है, जब भी कभी मैचिंग का क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आपको इनमें से उसको मैच करना है जिसके बारे में आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो। यदि आपको पता है एन एसिटाइल सिस्टीन, यदि ये पैरासीटामोल या एसिटामिनोफिन पॉइजन में काम में लेंगे तो सबसे पहले यही देखो आप कि पी का थ्री किसके अंदर है। यदि बाई चांस आपको ये नहीं आता है और आपको पता कि नलेक्सोन जो है वो मॉर्फिन पॉइजनिंग में या ओपियम पॉइजनिंग में काम में लेते हैं, तो आप एस का वन देखो। तो जैसे इसमें देखो एस का वन नहीं है तो ये हमारा आंसर नहीं है, यहीं से पता लग गया, बाकी चीज़ चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखो मैं देखूंगा एस का वन और पी का क्या है थ्री, नीचे चलते हैं तो देखो एस का वन, और जैसे ही आपने देखा कि यार एस का वन इसमें भी है इसमें भी है तो और इसमें नहीं है, तो ये आंसर नहीं, ऊपर हमने किया वो भी आंसर नहीं था, तो आंसर या तो ये है या ये है।
तो यहाँ से हमारा प्रॉब्लम सोल्व नहीं हुई, लेकिन हमने देखा था पी का थ्री ये है और ये पी का टू है, तो पी का टू नहीं पी का थ्री पढ़ा था, तो इसका आंसर क्या हो गया, बी। तो इस तरह से आंसर निकालने, तो इसमें आपको इसकी और इसको देखने की ज़रूरत नहीं है। और यदि सबको चेक करेंगे you will get confused और आप गलत सलत आंसर चूज कर लेंगे। तो एक जिसके बारे में श्योर है उसका पता किया कि एस का वन, एस का वन, यदि एक में ही होता तो हमारा आंसर हो जाता, लेकिन दो में है तो हम कंफ्यूज्ड हैं, इसलिए हमने दूसरा चेक किया कि पी का थ्री होता है, हमें पता है, तो हम इसको चेक करेंगे। यदि आपको ये पता था क्यू का फोर है तो उसके हिसाब से, तो ऐसे इनका आंसर आपको निकालना चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, और इसमें वही कॉलम वन और कॉलम टू और मैच करना है। एक तरफ आपको रेडियो एक्टिव आइसोटोप लिखें, ये आपके ऑप्शंस के अंदर, और दूसरी तरफ लिखा है कि ये कौन सी बीमारी के डायग्नोसिस या ट्रीटमेंट में काम में आते हैं, किस में भी काम आते हैं। और रेडियो एक्टिव सब्सटेंस और आइसोटोप या रेडियो फार्मास्यूटिकल ये बीमारी के डायग्नोसिस में भी काम आते हैं, बीमारी के ट्रीटमेंट में भी काम आते हैं। अब देखो फास्फोरस थर्टी टू ये किस में काम आता है, अब मुझे तो देखो याद है कि ये पॉलीसाइथीमिया वीरा के ट्रीटमेंट में काम आता है। और पॉलीसाइथीमिया वीरा का मतलब क्या होता है, किसी पर्सन के अंदर आरबीसी यदि ज़्यादा बनने लग जाए और आरबीसी का काउंट बहुत ज़्यादा हो जाए तो वो है पॉलीसाइथीमिया वीरा, ये इसको हम बोलते हैं। तो पी का फोर है, और अब आपके सामने यदि आप चेक करें ऑप्शंस के अंदर देखो इनमें, तो पी का फोर देखो इसमें भी है, इसमें भी है, तो दो ऑप्शन है, तो यहाँ से हमारा सॉल्यूशन नहीं हुआ। अब देखो यदि इसमें देखें, देखो इसमें देखें एस का वन, एस का टू, देखो एस है आयरन, और आयरन किस में काम आएगा, तो देखो ये आयरन आपको पता आरबीसी के अंदर होता है, तो आरबीसी फॉर्मेशन या हीमोग्लोबिन मेटाबॉलिज्म के बारे में इंफॉर्मेशन देगा, तो एस का टू करेक्ट है। तो मुझे यहीं से पता लग गया कि इसका आंसर ये वन तो हो नहीं सकता, पी का फोर, पी का फोर दोनों में है, तो ये इसका आंसर है। बाकी चेक करते हैं क्यू का वन है कि नहीं, तो देखो टिक्नीटियम, टीसी का मतलब टिक्नीटियम नाइन्टी नाइन एम, और इसको हम क्या है लीवर और स्प्लीन स्कैन में काम में लेते हैं, तो क्यू का वन है तो ये भी सही है। और उसके बाद आर, आर क्या कोबाल्ट फिफ्टी एट, इसको पर्नीशियस एनीमिया के ट्रीटमेंट में काम में लेते हैं, तो ये भी सही है। तो इसका मतलब इसका आंसर क्या हो गया, डी। तो मैचिंग वाले क्वेश्चन बहुत इजी होते हैं, एग्जाम में आ सकते हैं, नहीं भी आए, लेकिन कम से कम इस क्वेश्चन से हमने आपको चार क्वेश्चन जो है वो आपको याद करवा दिए। आपका कन्फ्यूजन एक साथ डिस्कस किया, क्योंकि इसके चार क्वेश्चन बनाते आपको कन्फ्यूजन रहता, एक साथ कंपेयर और कॉन्ट्रास्ट हो गया तो आपका कन्फ्यूजन भी क्या है दूर हो जाएगा।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं कि sodium iodohippurate is use for assessment. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जहां भी वर्ड आए हिपुरिक एसिड, आपको तो सोडियम आयोडोहिपुरेट छोड़ो, आप तो हिपुरिक एसिड, हिपुरेट, तो ये हमेशा रीनल फंक्शन के काम आता है। तो आंसर इसका सी है। और इसके बाद में next question, question number twelve, bone scanning is performed using. तो बोन की स्कैनिंग किससे कर सकते हैं? तो आपको पता है अभी हमने डेंटल प्रोडक्ट में पढ़ा है कि दांतों के अंदर फ्लोरीन कम हो जाए तो हमारे दांत कमज़ोर हो जाते हैं, डेंटल कैरीज होती है, और डेंटल कैरीज को ठीक करने के लिए हम सोडियम फ्लोराइड, स्टेनस फ्लोराइड जो है इसको काम में लेते हैं। इसलिए आपने बोन की स्कैनिंग किससे करेंगे? तो ये फ्लोरीन से करेंगे, फ्लोरीन 18। तो इसका आंसर क्या है? ए। तो ये आपका पेपर हुआ, नीचे इसकी आंसर की है। और यदि कोई डाउट है तो ये नंबर अपने घर का ही है और ये व्हाट्सअप नंबर है, इसके ऊपर आप मैसेज कर सकते हैं, वॉइस मैसेज डाल सकते हैं, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम से संबंधित है ये डिस्कशन आप कर सकते हैं, कोई जानकारी हो वो आप ले सकते हैं। इसी के साथ ही आपका बहुत बहुत धन्यवाद।